नमस्ते दोस्तों आज हम बात करेंगे सिर में होने वाले और दाड़ी में होने वाले फंगल इंफेक्शन के बारे में इन दोनों जगे पे बाल होते हैं और जो फंगल इंफेक्शन इन दोनों जगे पे होता है वो करीब-करीब समानतह होता है और उसका इलाज भी एक जैसा होता है इसलिए आज हम इस बारे में बात करेंगे। सिर में होने वाले fungus infection को tinea capitis कहते हैं और डाड़ी में होने वाले fungus infection को tinea barby कहते हैं अब ये fungal infection लगता कैसे हैं जैसे हम सब जानते हैं कि fungus एक लगने वाली बिमारी है और एक दूसरे के कपड़े, तॉलिये, ब्रश, कंगे वगएरा इस्तमाल करने से घर में भी एक दूसरे से ये infection लग सकता है सिर में होने वाला fungal infection अक्सर बच्चों को जादा होता है जो उनके school में एक दूसरे के साथ सिर अटा के खेलने से, बैठने से उनको लग जाता है और जो डाड़ी में होने वाला fungal infection होता है वो अक्सर जवान लड़कों को जादा होता है घरों में दाड़ी का infection अकसर एक दूसरे के तकिये और तॉलिये इस्तमाल करने से हो जाता है एक और चीज है जो लोग काफी लंबी दाड़ी रख लेते हैं या जिनकी दाड़ी काफी घनी होती है और वो उसको ठीक तरह से साफ सफाई नहीं रखते हैं तो उसमें भी इस तरह का fungal infection अकसर हो जाया करता है एक जगह जहां पे fungal infection जो सिर में होता है और दाड़ी में होता है अकसर लोगों को लग जाता है वो है आपके नाई की दुकान वहाँ पे यदि उनके औजार अच्छी तरह से साफ नहीं हुए होते हैं तो कंगी, ब्रश, उस्तरे, कैची और तॉलियों से भी आपको ये infection सिर में और दाड़ी में लग सकता है गोल आकार में बाल गिर जाते हैं या तो बाल पूरी तरह से गिर जाते हैं या थोड़े बहुत बाल गिर जाते हैं और कुछ तूट भी जाते हैं वो जगे लाल हो जाती है, सूप जाती है और उसमें काफी खुजली भी होती है इसी तरह दाड़ी में भी गोलाकार में पाल ज़र जाते हैं और कई बार उसमें उपर से बैक्टीरियल इंफेक्शन होने की वज़े से बहुत रिसाव होने लगता है और छोटे-छोटे फुंसियां भी निकल आती है दोस्तों अब हम बात करेंगे कि सिर में होने वाले और दाड़ी में होने वाले फंगल इंफेक्शन का इलाज कैसे किया जाए इन दोनों इंफेक्शन का इलाज एक ही तरह से होता है और इसमें आपको सिर्फ खाने वाली दवाईयां ही पूरा फायदा कर सकती है इसमें आप cream भी इस्तमाल कर सकते हैं और 2% ketoconazole lotion भी इस्तमाल कर सकते हैं लेकिन इसका इलाज जो पूरा होता है वो सिरफ खाने की दवाईयों से ही होता है जो खाने की दवाईयां इस fungal infection के इलाज में इस्तमाल होती हैं उनका नाम है Drisiofulven, Fluconazole और Turbinofen ये दवाईयां आपको कम से कम 4-6 हफ़ते तक जरूर लेनी पड़ेंगी खाने की antifungal दवाईयों के साथ साथ आपको antifungal cream भी अपने infection पे जरूर से लगाना चाहिए co-trimisole या myconazole cream को आप दो बार जहां पे आपको infection है वहाँ पे जरूर से लगाएं कम से कम 2-4 हफ़ते तक इसके अलावा आप 2% ketoconazole lotion से भी अपनी दाड़ी को और अपने सिर को अच्छी तरह से धो सकते हैं उसका तरीका यह है कि पहले अपनी दाड़ी और अपने सिर को गीला करके उसमें साबुन की तरह 2% ketoconazole lotion अच्छी तरह से मल लें पांच मिनिट तक रहने दें और उसके बाद गुनगुने पानी से उसको अच्छी तरह से धो डालें इससे आपके infection को जल्दी ठीक होने में काफी मदद मिलेगी दोस्तों आशा है कि आपको मेरा वीडियो पसंद आया है आपको कोई भी सवाल है तो आप comment box में जरूर डालिए